आप देखरें डेली इंसाइडर मैं हूँ आपके साथ आई श्यूनिकब वर्तमान दौन में तरह तरह के रोगों की आमद भरती जा रही है ये रोग न केवल बड़े बलकि बच्चों को भी अपना निशान बना रहे हैं बच्चों में ये रोग अनुवानशिक कारणों से साथ ही साथ माता के खान पान के चलते भी दिन चर्या की वज़े से भी घर कर जाते हैं ऐसे में हमारी लिए प्रिकॉशन्स जरूरी हो जाते हैं यही वज़ा है कि आज हम आपको रूबरू करवाने जा रहे हैं डॉक्टर जेडी रावत से जो की शहर के जाने माने पीडियार्ट्रिक सर्जन है और केजी M.U. में पीडियार्ट्रिक सर्जरी विभाग के अध्यक्ष भी है तो आए सुनते हैं डॉक्टर जेडी रावत को को अध्यक्ष भी है झाल झाल निराशा में भी आशा भर देते हैं असंभो को भी संभो कर देते हैं कहते हैं कि उनकी सेवा भावना को देख के लोग उन्हें धर्ती पे भगवान की संग्या देते हैं ये कहावाट डॉक्टर जेडी रावत पे बिल्कुल सही बैठती है सर जब पद मिलता है तो जिम्मेदारियां भी बढ़ती है उसके साथ साथ ही एक कहाणी चुपी होती है उसके बादे में थोड़ा सा दर्शकों को बताएं कैसे शुरुआत हुई और आज यहां तक आपाएं दिखे मैं यहां का पोस्ट ग्रेजुएट इस्टुडेंट हूँ पर एम बीबीएस भी मैंने यहीं से किया और फाइनली असेजिएट से हम प्रोफेसर हैं और साथ में बिभागा ध्यक्च की भूमिका निभा रहे हैं बिगत दो वर्सों से हम बिभागा ध्यक्च का काम दे रहे हैं और प्रोफेसर तो हम 2007 से हैं और जैसा आपने बताया कि जैसे जैसे आदमी का पद बढ़ता है उसकी जिम्मेदारियां बढ़ती हैं और सामाजिक दाइत भी बढ़ता है तो इस medical profession में especially जो हमारा विभाग है इसमें धेर सारी challenges हैं जिनको हम विभाग के और consultant के माध्यम से इसको solve करने की कोशिश करते हैं जो समस्यां वह देखने को मिल रही है कारन क्या है और सुझाओ क्या देना चाहते हैं जो अस्थती है वो ना देखे जो आपने सवाल किवाज किया है कि कभीट के बास से बच्चों में कीड्नी की प्राबलम आ रही है ऐसा तो कम है लेकिन मैं आपको बता दूँ बच्चों में कई ऐसी पैदाईसी किड्नी की विकृतियां होती है जिसमें कि कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनमें गुर्दा खराब होता है एक गुर्दा खराब होता है या तो डेवलप ही नहीं होता है या उसमें सूझन होती है जिसको हम हाइडो नेफ्रोसिस करते हैं या पिशाब की थैली की नीची रुकावट होता है जिसमें या विसाइकोईटिक रिफलक्स होताlair या बच्चे के जो पिशाब का रश्टा है जहां होना चाहिए वहां ना होके यह जादा तर नीचे होता है या पिशाब के जो नली है उसके ऊपर होता है तो यह कमियां मतब इस तरह की विकृतियां बहुत पहले से होती आ रही है जहां तक इन्फेक्शन कोरुना की है अगर आपने देखा होगा कोबिड काल में सबसे ज्यादा अगर एफेक्टेट ग्रूप रहा है तो वो मरीज हुए हैं जो एडल्ट थे जिसमें डाविटीज था हाइपर टेंशन था कार्डियक इसूज थे हाइपो थाराडिजम था इमुनो कंप्रोमाईज पेशें थे बच्चों में इसका इंसिडेंस कम था लेकिन बी बच्चे जो है जो भी स्नीजिंग करते हैं उनका कोई केर नहीं होता तो एक बच्चे से दूसरा बच्चा इंफेक्ट होता है यह सब विवस्थाएं मतब देखने को मिली हैं मरीजों में अच्छा आपकी कारेकाल के दौरान पेडियाट्रिक विभाग में कई सारे जो किर कुमिका निभा रहे हैं और हमने जब से यह चार्ज लिया हूं उसमें काफी बदलाव मैंने किया हूं पहले भी विवाग में काम होते रहे हैं लेकिन कुछ हमारे समय जो काम हुए हैं कि जैसे हमने विवाग में OPD का डे बढ़ा दिया हूं तो पहले मरीज जहां पर हमारे सौ के अंदर मरीज आते थे अब हमारे पास करीब डेड़ सौ पॉने दो सौ मरीज एको पीडी में आते हैं दूसरा हमने इस्पेशलाइजड क्लीनिक शुरू कर दिया हूं पहले हमारे हैं जनरल पीडियाटिक सर्जरी के पेशेंट होते थे कि हर ओपीडी में लगभग सब वही पेशेंट आते थे लेकिन हमने स्पेशलाइज क्लीनिक करने से हमने किया कि पीडियाटिक उरालिजी का एक क्लीनिक खुला एक पीडियाटिक नियूरो सर्जरी का खोला हूं पीडियाटिक सर्जिकल आंकॉलोजी का खोला हूं तो इससे क्या है कि धीरे धीरे हमारी य वैसे ही अलग-अलग इस पेसल्टी का डेवलप हो रहा है और हमने जो कंसल्टेंट हैं उनके इंट्रेस्ट के अनुसार ही वो इस पेसल्टी डेवलप किया हूं ताकि वो भी कंसल्टेंट उस यूनिट में या उस इस पेसल्टी में काम करें एक तो यह और साथ में हमाने और सुपर स्पेसलिटी के हो गई विभाग में मैंने बहुत सी चीजें ऐसे कराया हैं जैसे आप यह जो चेंबर में हम लोग बैठ के आज इंटर्विव ले रहे हैं यह हमारा सेमिनार रूम होता था हमारे पास पहले हेड़ अप डिपार्टमेंट बैठने के लिए कोई चाज सिटेट का बनवा दिया हूँ तो एक तो यह बदलाव है हमारी जो इमर्जंसी सर्विसेज होती थी उसका रिनोवेशन हो रहा है गर आप वहां जाके देखेंगी तो बहुत बढ़ियां आईस्यू सेटप बन रहा है जिसमें अल्ट्रा माडन जिसमें बैट्स होंग होगे बेंटिलेटर होगा मानीटर होगे इनफ्यूजन पंप होगा एकदम मतब मार जैसे कार्पोरेट में होता उस तरह का बन रहा है जो आनरेबुल बाइस चांसलर सहाब की दिसा निर्देश और उनके सहयोग से यह बन रहा है एनाईस्यू में हमारा पहले जो सिंपल व होस्ता है ओटी जो हमारा पहले एलेक्टी ओटी होती थी उसी में हमारी इमर्जंसी ओटी होती थी उसको मैंने अलग कर दिया क्योंकि इमर्जंसी ओटी में जातर बच्चे इन्फेक्टेड होते हैं तो इससे जो आपरेशन इलेक्टी में होता था उनको उनको कि माध्यम से उसको हम इस्टाल कर रहे हैं तो काफी काम चल ला है एक सिरफ दुखद वाद यह है विभाग में कि पहले जो हमारे MCH student दो पर year आते थे हला उसकी seat बढ़ा करके दो से चार कर दी गई है लेकिन प्रदेश में इसका बांड लगा हुआ है कि जो बच्चा यहां जोईन करेगा या तो दो साल रूरल सर्विस करेगा या अगर वो नहीं करना चाहता तो एक करोन का बांड देगा इसके तहट हमारे पास इस समय resident manpower नहीं आ रहे हैं और प्रशासन से और शासन से मेरा बार बार अनुरोध होता है कि यह बांड पीडियाटिक सर्जरी के लिए हटा दिया जाया क्योंकि यह बांड पहले राजस्थान में भी था उन्होंने हटा दिया अब वहां भी candidate आने लगे हैं तो यह मैं आपके channel के माध्यम से आपसे वारता के अंसार मैं प्रदेश सरकार से पुना अनुरोध करूंगा कि यह जो कमिया हैं इसको दूर किया जाया ताकि resident manpower यहां आने लगे और प्रदेश की जो बच्चों की जन्मजाद विकृतियाँ का जो विभाग है और यहां पर मरीजों की सेवाएं इत्थावत चलती रहें यह मेरा अनुरोध है अचा आप आयम में क्या क्या बदलाव हुए उसे आप किस तरीके से देखते हैं और क्या कहना चाहते हैं उस पर देखे चिकिस्टा सेत्र में तो काफी बदलाव हुए हैं गौर्मेंट प इसके हर जिले में लगभग एक मेडिकल कालेज ला रहे हैं यह अच्छी बात है और वहां पर थोड़ा सा अभी वीकनेस है कंसल्टेंट को ले करके और पैरा मेडिकल को ले के पट गवर्मेंट इसके लिए चिंतित है आने वाले समय में उसको पूरा करेगी जहां तक पठ कूरी कूलम में काफी बदलाव किया गया है और वो जो कूरी कूलम में बदलाव है वो सामाजिक दिरिष्ट के कोंड से बहुत ही अच्छा है क्योंकि उसमें मेंटर मेंटी प्रोग्राम लाया गया है सोसल एडाप्टेशन का प्रोग्राम लाया गया है बच्चों को रूर की जाती है तो प्रोफेस्टनलीजम के सांस सोचल जानना बहुत जरूरी है जो मेरे समझ से आज के दोर में बहुत जरूरी है अक्सर आपने पेपर में मीडिया में सुना होगा की जूनियर डाक्टर या डाक्टर की तिमारदार से लड़ाई जग्रे हो जाता है तो इसलिए यह सब लाना बहुत जरूरी था बच्चे एक्सपोज होंगे सोसाइटी में तो सबका दुख सुक एक दूसरे को समझेंगे और फिर उसको उसी ढंग से मैनेज करने की बात करेंगे एक आखी सवाल आपसे करना चाहते हैं राइट तू हेल्थ की विरोध में भी आयम में विरोध कर रहा है लडाई कर रहा है क्या मामला क्या है किस दीश का विरोध जताय जा रहा है और सरकार से क्या चाहते हैं देखें ये बहुत अहम मुद्दा है जो आज कल बर्निंग चला है राजस्तान सरकार ने 21 मार्ज को एक जियो निकाला है जिसमें लिखा है राइट टू हेल्थ जो जियो है उनका ये कहना है कि जैसे हर मतब प्रदेश के हर मतब मनुस्य को या परसन को हेल्थ की सुबिधा फ्री होनी चाहिए यह गवर्णिंट का मतब करना चाहिए और ये परसन का राइट है बहुत अच्छी बात है और यह प्रदेश सरकार में जितने भी गवर्णिंट हो Patrol है ये करते हैं और हम लोग भी करते आ रहे हैं लेकिन जो प्राइबेट सेक्टर है प्राइबेट सेक् उसको करना चाहते हैं और उसके जो नार्मल एक्सपेंसे आते हैं वो पेशिंट से बियर करते हैं चाहे आप कहीं चले जाए अगर गवर्मेंट के बनाये हुए प्रावधान जैसे सुलब सवचाला है अगर आप वहां हमाब भी यूज करते हैं तो कुछ न कुछ सुलक लगत इवन प्राइबेट वाले भी फ्री इलाज करेंगे और कोई मरीज को पैसा नहीं लेंगे आकस्मिक सेवाए या इमर्जंसी सेवाए हैं उसको भी देखेंगे कोई इसका ले आउट नहीं है कि कितना पर पेशेंट वो फीस देंगे और क्या-क्या मतब गाइड लाइन रहे और अल्रेडी डाक्टर जो है उभुकता फोरम से अल्रेडी परिशान है कि कंजूमर फोरम उस पर लगाया गया है साथ में एक कमेटी और बनाई गई है तो वो लोग आपको मानीटर करेंगे अगर आप में कोई कमी लगती है तो आपको पनिस किया जाएगा तो इस तरह का जो ड्रकोनियन ला ले आए हैं वो बहुत ही खतरनाक है पबलीक के लिए भी पेशेंट और डाक्टर के लिए इसलिए वहां के डाक्टर चाभी लेकर के वहां के गवर्मेंट को दे रहे हैं कि आप खुछ चलाएए हम नहीं चला पाएंगे आपने कल देखा होगा कितनी ज बनाने से पहले जो इंडियन मेडिकल असोसियेशन के डाक्टर्स थे वहां के प्राइबेट प्रैक्टिशनर्स थे और भी तमाम गवर्मेंट के जो एपेक्स इंस्चूट के जो डाक्टर थे उनको इन्वाल्व करा करके ये रूल बनता तो जो कम्यात ही उसको दूर करते हुए इंप्लिमेंट होता तो बहुत अच्छा होता है इसलिए इसका बिरोध किया जा रहा है अभी आपने बताया आपने विभाग में आपने कई सारी तक्निकियों को जोड़ा है ऑपरेशन से जोड़ी क्या तक्निकी नहीं एड की गई है जो मरीजों के लिए सुधा जन हम लोग बच्चों में लेप्रोस्कोपिक सर्जरी भी सुरू कर दिये हैं इसलिए छोटे बच्चे जो है वह अब छोटे छेट से हम लोग दुरबीन डाल करके उनका अपरेशन कर रहे हैं यह एक नई उपलग्द विभाग में सुरू ही है अभी हमारे बिद्याले में रो इसे ही रोगोट आएगा तो हम लोग लेप्रोस्कोपिक से रोबोटिक सर्जरी की तरब भी बढ़ेंगे यह भी हमारे विभाग में एक पहल चल रही है और आगे हम लोग रोबोटिक की बात करेंगे तो यह हमारे साथ मौजू थे डॉक्टर जेडी रावत जिनोंने बता एक डॉक्टर की यह पहचान होती है कि अपने कारिकाल के दौरान अपने मरीजों की सुधाओं के लिए लगातार बदलाव की जाएं जो की जेडी रावत के दौरा किया जा रहा है वेड़े जनों इस बाबुलाल के साथ मैं प्राची तिवाई डेली इंसाइडर लखनों यूपे और देश दुनिया की तमाम ताजातरीन ख़वरों के लिए गूगल प्लेश्टोर से आज ही डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज आप डेली इंसाइडर